नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले ये सब्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपका सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को बल देता है और इससे हमारी आवाज़ मजबूत होती है, इसलिए आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। बिहार कर्मचारी चयन आयोग एक ऐसा आयोग जिसमें 2014 प्रथम इंटर स्तरीय की वैकेंसी निकलती है और उसके बाद वो प्रक्रिया चलनी शुरू होती है। 2014 से 2021 के नवंबर तक आ जाता है, मगर अभी तक जो तारीख है वो Counselling का इंतज़ार अभी भी बच्चों को वैसे ही है जैसे शुरुआती दिनों में था। तो अब ज़रूरत है कि बिहार कर्मचारी चयन आयोग इस बात पर ध्यान दे कि Counselling की तारीख जल्द से जल्द जारी करे। ऐसे में एक चिट्ठी वायरल हुई है और उस चिट्ठी की पुष्टि Live Nation7 नहीं करता है, बल्कि वो चिट्ठी जो लिखी गई है वो कृषि विभाग को लिखी गई है और दूसरी चिट्ठी सामान्य प्रशासन विभाग को लिखी गई है। और ये चिट्ठी इसलिए लिखी गई है ताकि ये दोनों जगह सेंटर की मांग कर रहा है बिहार कर्मचारी चयन आयोग। इस बीच में जो सवाल ये खड़े होते हैं कि जो 2 से 15 दिसंबर की तारीख Counselling के लिए उस चिट्ठी में मेंशन है, अगर उसे हम सच मान लेते हैं तो 2 दिसंबर से Counselling शुरू होने की बात सामने आ रही है। और ऐसे में जब नए अभ्यर्थी जो 1218 का नया रिजल्ट आया, उसकी मेंस की परीक्षा हुई और मेंस की परीक्षा के बाद जो करीब 727 अभ्यर्थियों का रिजल्ट आया और उन 727 अभ्यर्थियों की शॉर्टलिस्ट, उन जो रिजल्ट आया उनका शॉर्ट हैंड, टाइपिंग और फिजिकल का टेस्ट हुआ है, मगर अभी तक उसका रिजल्ट जारी नहीं किया गया है, उनका लिस्ट जारी नहीं किया गया। और ऐसे में इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया होगी और उसके बाद Counselling कराई जानी है। तो ये सारा लिस्ट आना है और ऐसे में 23 नवंबर की तारीख आज हो चुकी है और 23 नवंबर तक वो रिज़ल्ट अभी तक वो लिस्ट बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने जारी नहीं किया। तो सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर क्यों अब देर कर रहा है BSSC, क्योंकि ये एक प्रक्रिया है, एक बड़ी प्रक्रिया है और अभ्यर्थी भी ज़्यादा हैं जिनकी Counselling करानी है। ऐसे में जब उस चिट्ठी में भी 2 से 15 तारीख नज़र आ रहा है तो कहीं ना कहीं है Counselling में भी लगना है। तो ये सारी प्रक्रिया अगर जल्द आयोग करना शुरू करता है, ये लिस्ट जारी करना शुरू करता है, तो ये ज़रूरी है कि वो लिस्ट जारी करे। ये सबसे बड़ा सवाल है। साथ ही साथ एक चीज़ फिर अब अभ्यर्थियों की बात है, अपील है कि जो दो से ढाई गुना की अपील की जा रही है Counselling में बुलाने की, ये भी इस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है आयोग को, और इस पर एक बार फिर आ, सोचने की ज़रूरत है कि जो मांग अभ्यर्थी या बच्चे कर रहे हैं वो कहीं से गलत करार नहीं दिया जा सकता, क्योंकि 2014 से लेकर अब तक उन्हें रोक कर रखा गया है। कितने लोग उसमें अपीयर हो पाएंगे, कितने नहीं होंगे, और ऐसे में सीट के खाली रहने की संभावना है। साथ ही साथ एक और बात जो अहम है वो ये है कि आयोग इस लिस्ट को जारी कर दे ताकि लगे कि हाँ ये प्रक्रिया का एक स्टेप और पूरा हुआ, क्योंकि अब समय ज़्यादा नहीं है। और ऐसे में जब नवंबर प्रथम हफ्ते में ही Counselling की तारीख की बात थी, मगर अभी तक प्रथम हफ्ता नवंबर का गुजर चुका, अब दिसंबर की बात हो रही है। ऐसे में अब जो दो से पंद्रह अगर ये सही चिट्ठी है तो भी, और अगर ये चिट्ठी गलत है तो भी, बहरहाल नवंबर दिसंबर के पहले हफ्ते में Counselling की तारीख जो दो तारीख है उस पर कायम हो जाए BSSC और ये प्रक्रिया पूरी करके Counselling करा ले। तो खबरों के अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फेसबुक के जरिए देख रहे हैं तो पेज लाइक करें, साथ ही ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।